ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल Gyan Shastra में आप सबका स्वागत है। आज हम सुनेंगे मोहिनी एकादशी की व्रत कथा। इस कथा को सुनने मात्र से ही हमें एक हजार गायों के दान के बराबर फल प्राप्त होता है। हिंदू धर्म ग्रंथ के मुताबिक भगवान विष्णु ने धर्म की रक्षा के लिए बहुत से अवतार लिए हैं। इसके साथ ही कई रूप भी धारण करके संसार का कल्याण भी किया है। इन्हीं में से एक है श्री हरि का मोहिनी अवतार। ये बेहद खास माना जाता है। हर साल वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी पर मोहिनी एकादशी का व्रत रखा जाता है। मान्यता है कि इस दिन जो भी व्यक्ति व्रत करता है उसे मोह माया से छुटकारा मिल जाता है। साथ ही मानसिक शांति के साथ जीवन के सुख और सफलता भी मिलती है। इस दिन भगवान विष्णु को प्रसन्न करने और उनकी कृपा पाने के लिए भक्त पूरे विधि विधान से व्रत रखते हैं। दोस्तों, कोई भी व्रत बिना व्रत कथा के पूर्ण नहीं होता है। चलिए जानते हैं कि मोहिनी एकादशी के दिन हमें कौन सी व्रत कथा पढ़नी या सुननी चाहिए। मोहिनी की एकादशी की व्रत कथा के अनुसार सरस्वती नदी के तट पर भद्रावती नाम की एक नगरी में द्युतिमान नाम का चंद्रवंशी राजा राज करता था। वहाँ धन धान्य से संपन्न और पुण्यवान धनपाल नामक वैश्य भी रहता था। वो अत्यंत धर्मालु और विष्णु जी का भक्त था। उसने नगर में अनेक भोजनालय, पियाऊ, कुएं, सरोवर, धर्मशाला आदि बनवाए थे। सड़कों पर आम, जामुन, नीम आदि के अनेक वृक्ष भी लगवाए थे। उसके पांच पुत्र थे, सुमना, सुदुद्धि, मेधावी, सुकृति और धृष्टबुद्धि। इनमें से पांचवा पुत्र धृष्टबुद्धि महापापी था। वो पितर आदि को नहीं मानता था। वो वेश्या, दुराचारी मनुष्यों की संगति में रहकर जुआ खेलता और पराई स्त्री के साथ भोग विलास करता और मांस मदिरा का सेवन भी करता था। इसी प्रकार से अनेक कुकर्मों में वह पिता के धन को नष्ट करता रहता था। इन्हीं कारणों से त्रस्त होकर पिता ने उसे घर से निकाल दिया था। घर से बाहर निकलने के बाद वो अपने गहने बेचकर अपना निर्वाह करने लगा। जब सब कुछ नष्ट हो गया तो वैश्या और दुराचारी साथियों ने उसका साथ छोड़ दिया। अब वो भूख प्यास से अति दुखी रहने लगा। कोई सहारा ना देख चोरी करना सीख गया। एक बार पकड़ा गया तो वैश्य का पुत्र जानकर चेतावनी देकर छोड़ दिया गया, मगर दूसरी बार फिर पकड़ में आया। राजाज्ञा से इस बार उसे कारागार में डाल दिया गया। कारागार में उसे अत्यंत दुख हुए।
बाद में राजा ने उसे नगरी से निकल जाने को कह दिया। वो नगरी से निकलकर वन में चला गया। वहां वन्य पशु पक्षियों को मारकर खाने लगा। कुछ समय के पश्चात वो बहेलिया बन गया और धनुष बाण लेकर पशु पक्षियों को मार मार कर खाने लगा। एक दिन भूख प्यास से व्यथित होकर वो खाने की तलाश में घूमता हुआ कौंडिल्य ऋषि के आश्रम में पहुंचा। उस समय वैशाख माह था और ऋषि गंगा स्नान से आ रहे थे। उनके भीगे वस्त्रों के छींटे उस पर पड़ने से उसे कुछ सद्बुद्धि प्राप्त हुई। वो कौंडिन्य मुनि से हाथ जोड़कर कहने लगा कि हे मुनि, मैंने जीवन में बहुत पाप किए हैं। आप इन पापों से छूटने का कोई साधारण बिना धन का उपाय बताइए। उसके दीन वचन सुनकर मुनि ने प्रसन्न होकर कहा कि तुम वैशाख शुक्ल की मोहिनी नामक एकादशी का व्रत करो, इससे तुम्हारे सभी पाप नष्ट हो जाएंगे। मुनि के वचन सुनकर वो अत्यंत प्रसन्न हुआ और उनके द्वारा बताई गई विधि के अनुसार व्रत किया। इस व्रत के प्रभाव से उसके सभी पाप नष्ट हो गए और अंत में वह गरुड़ पर बैठकर विष्णु लोक को गया। अतः इस व्रत से मोह आदि सब नष्ट हो जाते हैं। संसार में इस व्रत से श्रेष्ठ कोई व्रत नहीं है। इसके महात्म्य को पढ़ने या सुनने से एक हजार गौदान का फल प्राप्त होता है। इस एकादशी की कथा वैशाख मास के दान का पुण्य देने में सक्षम है। अतः हर मनुष्य को ये व्रत अवश्य रखना चाहिए तथा कथा पढ़नी और सुननी चाहिए।
तो दोस्तों, ये थी मोहिनी एकादशी की व्रत कथा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और हाँ, अगर चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और जल्दी से बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि मेरी सारी वीडियो आपको सबसे पहले पहुंच सके। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।